हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम आपको डेढ़ सौ के केबल ट्रे में ryser ninety बना करके दिखाएंगे। ryser ninety bend हम किस तरीके से बनाते हैं इसका मैं मार्किंग आपको करके दिखाऊंगा, इसका मेजरमेंट मैं आपको पूरा समझाने वाला हूं। एक हमारा डेढ़ सौ का केबल ट्रे रहेगा और इसको हम ryser ninety जब बनाएंगे तो हमारा जब हम इसका मार्किंग करेंगे उस वक्त हमारा साइज़ कितना रहेगा, बनाने के बाद हम उसमें कितना हमारा माइनस होता है और कितना का हम उसको ryser ninety bend बनाएंगे, ये भी मैं आपको उसमें बना करके आपका उसका मेजरमेंट भी हम आपको करके दिखाएंगे। तो पूरा इस वीडियो को देखें शुरू से आखिर तक, तभी आपको समझ में आएगा। इसमें मैं आपको फार्मूला के साथ बताने वाला हूं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, शुरू से आखिर तक वॉच करें, तभी आपको समझ में आएगा। और चैनल पर अगर आप नए विजिट किए हैं तो चैनल को अभी जाकर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो ये देखें फ्रेंड्स, ये है हमारा एक सौ पचास का ट्रे और इसका साइड से अगर मेज़रमेंट करेंगे तो ये हमारा पचास एम एम आएगा, ठीक है। तो इसमें हम आपको ryser ninety बना करके हम दिखाएंगे। ये जो हिस्सा देख रहे हैं ये वाला, ये जो आगे का हिस्सा हम दो सौ का इसका ryser ninety bend बनाएंगे और ये वाला जो हिस्सा दो सौ एम एम है इसको हम डाउन करेंगे नीचे की तरफ, ठीक है। ये ऊपर से आ रहा है, इसको हम नीचे डाउन करेंगे, ये हिस्सा आगे का, ठीक है। तो दो सौ का इसका हमको चाहिए ryser ninety. तो इसका हम मार्किंग किस तरीके से करते हैं तो वीडियो को ध्यान से देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए इसका हम मार्किंग आपको करके दिखाते हैं किस तरीके से हम इसका मार्किंग करते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो हमारा पचास एम एम का कॉलर है, यहाँ से हम इसका मेज़रमेंट करेंगे, इसी के हिसाब से हम इसका मार्किंग करते हैं, ठीक है। जब भी आप ryser ninety बनाते हैं तो ये जो हमारा पचास एम एम का ये जो हमारा ट्रे है साइड का, इसके हिसाब से इसका हम मेज़रमेंट करेंगे। तो चलिए इसका मार्किंग हम देखते हैं किस तरीके से हम करेंगे। तो हमको दो सौ एम एम का नाइन्टी बैंड बनाना है फ्रेंड्स, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ से अगर इसका हम मेज़रमेंट करेंगे तो दो सौ एम एम हमारा यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये हमारा मेज़रमेंट टेप है, यहाँ से ये हमारा दो सौ एम एम यहाँ पे आ रहा है। तो हमको दो सौ एम एम का ही ryser ninety band बनाना है। तो इसका जो हम रेडियस है, ठीक है, जब भी आप नाइन्टी बैंड बनाते हैं तो सेंटर का जो गैप होता है वो जो रेडियस है, हम आगे आपको भी बताएंगे, तो रेडियस के हिसाब से मार्किंग होता है। तो रेडियस इसका हम रखेंगे हंड्रेड एम एम और हंड्रेड एम एम का रेडियस का रेफरेंस आता है सेवेंटी एम एम, यानी कि सत्तर एम एम। तो हम यहाँ से दो सौ एम एम में से सत्तर एम एम हम माइनस करेंगे, जो हमारा रेडियस आ रहा है हंड्रेड एम एम का। तो उसको माइनस करने के बाद हम यहाँ मार्किंग करेंगे एक सौ तीस एम एम पे। तो ये हमारा पहला मार्किंग हो गया। और उसके बाद यहाँ से फिर हम दो निशान लगाना है हमको। यहाँ से आपको एक बीस एम एम पे मार्किंग करना है, फिर एक निशान और लगाना है आपको बीस एम एम पे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको दो मार्किंग कर देना है बीस बीस एम एम पे। ये हमारा फिफ्टी एम एम का ट्रे है साइड का, तो इसके हिसाब से हम बीस बीस एम एम पे दो मार्किंग इस तरीके से हमने कर दिया।
अब ये जो मार्किंग है इसको हम मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। तो चलिए हम मार्किंग कर लेते हैं। किस तरीके से हम मार्किंग कर रहे हैं, सेम मार्किंग आपको उसी तरीके से करना है, ठीक है। तो ध्यान से देखें। अब ये जो हमने तीन लाइन ये जो मार्किंग किया है, ये हमको पूरा ट्रे में मार्किंग कर देना है, ठीक है। ये तीनों लाइन इस तरफ से यहाँ से आएगा और इस ट्रे के ये जो हमारा फिफ्टी एम एम है उस तरफ का उधर तक हमको ये पूरा मार्किंग कर देना, ठीक है। तो चलिए इसको हम मार्किंग कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम आगे का मार्किंग आपको बताएंगे। तो ये देख सकते हैं ये मार्किंग हमारा यहाँ पे आ चुका है। अब ये मार्किंग हमको तीनों जो लाइन है, जैसा कि हमने आपको बताया है, ये मार्किंग आपको पूरा ट्रे में कर लेना है इस तरीके से। तो इसको आप इस तरीके से ये पूरा तीनों लाइन इस तरीके से हमने मार्किंग कर दिया है, देख सकते हैं। अब ये मार्किंग हो जाने के बाद फ्रेंड्स हमको इसमें एक वी का निशान लगाना है। ये जो सेंटर वाला लाइन देख रहे हैं, ये सेंटर वाले लाइन से हम एक यहाँ पे मार्किंग करेंगे और सेम मार्किंग हमको उधर भी करना है। तो ध्यान से हम मार्किंग आप देखें किस तरीके से हम मार्किंग करते हैं। देखिए यहाँ से हमने एक ये यहाँ पे मार्किंग कर दिया, ठीक है। और ये जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं आप, यहाँ से आप एक यहाँ पे निशान लगा दें, ठीक है। फिर यहाँ से एक निशान आप इस तरीके से यहाँ से यहाँ लगा दें। सेम मार्किंग आपको इधर भी करना है, यहाँ से यहाँ एक मार्किंग कर दें आप। ये जो हम मार्किंग कर रहे हैं फ्रेंड्स, ये आपको कटिंग करके इसको निकाल देना है, ठीक है। और देख सकते हैं जैसा कि हमने उधर वी का निशान लगाया था, ये सेंटर से हमने यहाँ पे मार्किंग किया था उस साइड में, तो आपको इधर भी सेम सेम आपको इसी तरीके से ये मार्किंग कर लेना है, ठीक है। तो ये हमारा मार्किंग हो गया है, देख सकते हैं सेम मार्किंग हमने किया है जैसा हमने इधर किया है, सेम सेम ये मार्किंग हमने उधर भी कर दिया है, ठीक है। तो ये देख सकते हैं ये जो हमने मार्किंग किया है, ये जो आप देख रहे हैं, ये इसको आपको कॉलर ये काट करके आपको इसको निकाल देना है। सेम सेम आपको इधर भी कटिंग करके ये जो हिस्सा है इसको भी आपको काट करके निकाल देना है, ठीक है। और ये जो हमने भी का निशान लगाया है, ये भी आपको पूरा कटिंग कर लेना है। यहाँ से आपको कटिंग स्टार्ट करना है, ये जो देख रहे हैं यहाँ से यहाँ से, ठीक है। ये कॉलर आपको कटिंग नहीं करना है, ये पूरा काटते हुए आपको यहाँ तक आ जाना है, ठीक है। तो ये आपका कट के बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कटिंग कर देना है। और ये जो हिस्सा देख रहे हैं ये आपका कपलर बन जाएगा। आप सिर्फ यहाँ से ग्राइंडर से निशान लगा दें ताकि ये बैंड करने में आसानी हो। फिर इसको हम बैंड करके इसमें भी रूपिंग बोल्ट हम डाल देंगे, ठीक है। आप सिर्फ ये लाइन भी कटिंग कर सकते हैं, ये जो लाइन देख रहे हैं ये लाइन भी आप कटिंग करेंगे तो यहाँ तक आप सिर्फ कटिंग कर देंगे इसको, ठीक है। ये आप नहीं भी कटिंग करेंगे तो चलेगा, लेकिन ये जो कपलर है हमारा ये आपको आगे तक बढ़ाना होगा, यहाँ से यहाँ तक आपको कटिंग करना होगा इस तरीके से, ठीक है। तो हमने आपको इसमें दो तरीका बता दिया है, तो ध्यान से वीडियो को देखें तभी आपको समझ में आएगा। ये देखिए हमने यहाँ तक आगे बढ़ा दिया है इसको, ठीक है। आप अगर पूरा भी नहीं निकालना चाहते तो ये लाइन सिर्फ आपको यहाँ से यहाँ तक कटिंग कर देना है और ये जो है हमारा है ये हमारा पूरा कपलर बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसका हम मार्किंग हमने कर दिया है। अब इसका आगे का देखिए हम किस तरीके से मार्किंग करते हैं। तो चलिए इसका आगे का हम मार्किंग करते हैं। तो सेम सेम इस तरीके से आपको ट्रे को ये साइड से इसका मार्किंग करना है। अब ये देखिए फ्रेंड्स, हमको रेडियस चाहिए था हंड्रेड एम एम का, जैसा कि आपको मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था। तो हंड्रेड एम एम का रेडियस ये देखिए यहाँ से हमने हंड्रेड एम एम ले लिया है और उसके बाद फिर यहाँ से आपको बीस एम एम और फिर एक बीस एम एम पे, यानी कि दो दो मार्किंग आपको करना है बीस बीस एम एम पे, ठीक है। तो इसको भी आप मार्किंग कर दें जैसा कि हम मार्किंग कर रहे हैं जिस तरीके से, इस तरीके से आपको इसको भी मार्किंग कर लेना है। ये देखिए अब ये जो दूरी है इसको हम लोग रेडियस बोलते हैं, ठीक है। और जो रेडियस का हंड्रेड का रेडियस जो होता है उसका रेफरेंस आता है सेवेंटी एम एम, यानी कि सत्तर एम एम, ठीक है। तो यहाँ से हमने माइनस करके इसका मेजरमेंट किया, मैंने आपको वीडियो में बताया, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से देखें तभी आपको समझ में आएगा। अब ये जो मार्किंग हमने किया है ये हम पूरा ट्रे में मार्किंग करेंगे। ये मार्किंग यहाँ पे आ जाएगा, ये भी यहाँ पे आ जाएगा, ये भी इधर आ गया, ठीक है। इसको इस तरीके से मार्किंग कर देना है आपको। अब इसमें भी आपको एक भी का निशान लगाना है, ठीक है। तो इसमें भी आप एक यहाँ से ये सेंटर से यहाँ पे एक मार्किंग कर दें जैसा कि हमने इधर किया है, और यहाँ से आप ये पूरा मार्किंग कर दें, ठीक है। हम सिर्फ ये वाला लाइन कटिंग करेंगे जैसा कि हमने आपको यहाँ पे बताया। और ये आप भी भी काट करके निकाल सकते हैं, ये भी मैंने आपको बताया। दो ऑप्शन है मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक इसका हम कटिंग कर देंगे। फिर यहाँ से एक मार्किंग आप यहाँ पे कर दें। ये देखिए ये हमारा मार्किंग हो गया है।
यहाँ से आपको एक वी का निशान लगाना है सेम सेम, ठीक है। ये देखिए ये हमारा मार्किंग हो गया है मुकम्मल, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से आपको मार्किंग कर लेना है, जैसा कि हमने आपको बताया था। ये वाला आपको कटिंग करके निकाल देना है और इस तरफ भी कटिंग करके निकाल देना है। और यहाँ से ये लाइन सिर्फ ये काटते हुए आपको ये लाइन काटते हुए यहाँ तक आपको ला करके स्टॉप कर देना है, ठीक है। ये हिस्सा आपको, ये जो कॉलर है ये आपको कटिंग नहीं करना है, ठीक है। ये कट करके निकल जाएगा, ये भी कट करके निकल जाएगा, बचेगा ये हिस्सा। और ये जो लाइन है यहाँ, इसको आपको ग्राइंडर से निशान लगा देना है। तो इस तरीके से आपको कटिंग कर लेना है फ्रेंड्स। तो ये हमारा मार्किंग मुकम्मल हो गया फ्रेंड्स, देख सकते हैं किस तरीके से हमने मार्किंग किया है। ये हमारा दो सौ एम एम का ryser नाइन्टी का मार्किंग हो गया है। अब हमको इसका आगे का मार्किंग करना है, तो वीडियो को ध्यान से देखें। ये देखिए, तो यहाँ से हमको चार सौ एम एम का ट्रे चाहिए। ये जो देख रहे हैं आप, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये हमारा दो सौ एम एम का नाइन्टी बैंड बनेगा और इस तरफ का जो हमारा हिस्सा है, ये जो आगे का हिस्सा है, ये हमको चार सौ एम एम का चाहिए, ठीक है। इधर हमारा दो सौ एम एम का रहेगा और इधर हमारा चार सौ एम एम का रहेगा। तो उसका हम मार्किंग किस तरीके से करेंगे तो चलिए जानते हैं। तो वीडियो को ध्यान से देखें, ये भी आपको बहुत ज़रूरी है ये सीखना, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, उसका हम मार्किंग करेंगे। यहाँ से देख सकते हैं ये हमारा चार सौ एम एम यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। ये देखिए चार सौ एम एम हमारा यहाँ पे आ रहा है। तो हम क्या करेंगे, मैंने जैसे आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था, इसका जो हमारा रेडियस है, ये जो हमने रेडियस रखा है हंड्रेड एम एम का रेडियस रखा है। ये देखिए, ये है हमारा हंड्रेड एम एम का रेडियस, ठीक है। और हंड्रेड एम एम का रेडियस का जो रेफरेंस आता है कितना आता है, सेवेंटी एम एम, यानी कि सत्तर एम एम, ठीक है। तो इसमें भी हम सेम इसका मार्जिन करेंगे, सेम मार्किंग करेंगे उसी तरीके से, जैसा कि हमारा आ रहा है चार सौ एम एम यहाँ पे, और हमारा जो रेडियस का जो रेफरेंस आएगा वो चार सौ एम एम में से हम माइनस करेंगे कितना, सत्तर एम एम। तो सत्तर एम एम हमारा यहाँ पे आ जाएगा, माइनस करेंगे इसको चार सौ एम एम में से, तो यहाँ पे हमने ये मार्किंग कर दिया, ठीक है। इस तरीके से आपको मार्किंग करना है। और ये जो हमने मार्किंग किया है ये आपको पूरा मार्किंग कर दे केबल ट्रे में। ये देखिए, ये जो हमने मार्किंग किया है ये आपको पूरा मार्किंग करके इसको कटिंग कर देना है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये पूरा मार्किंग कर लेना है, देख सकते हैं। तो ये देखिए हमारा अब ये जो हमारा मार्किंग है ये मुकम्मल हो गया है। जब हम इसको कटिंग करेंगे, कटिंग करके इसको जब इसको हम बैंड करेंगे तो हम उसका आपको साइज़ भी मेज़र करके हम आपको दिखाएंगे। ये इधर से हमारा चार सौ एम एम और इधर से हमारा दो सौ एम एम आ रहा है कि नहीं। ये तो ये देखें फ्रेंड्स, ये हमारा कटिंग हो चुका है। देख सकते हैं किस तरीके से हमने इसको कटिंग किया है। ये यहाँ से हमने ये जो हमने भी का मार्किंग किया था, ये देख सकते हैं यहाँ तक हमने ये कटिंग कर दिया है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो में बताया था, ये आपको कटिंग नहीं करना है, ये हिस्सा सेम सेम हमने इधर भी कटिंग कर दिया है, ठीक है। और ये हमारा कपलर बन चुका है। यहाँ से हमने इसमें ग्राइंडर से निशान लगा दिया है ताकि ये बैंड करने में आसानी है। और ये हमने कॉलर काट करके इसको ये हमने निकाल दिया है। ये अगर आप कटिंग नहीं करेंगे तो ये आपका कपलर नहीं बनेगा, ठीक है। तो ये इस तरफ भी हमारा कपलर बन गया है, ये तीनों साइड, एक दो और ये तीन, ठीक है। इस तरफ भी सेम सेम हमारा कटिंग हो चुका है। तो इस तरीके से आपको कटिंग कर लेना है। तो अब हम इसको बैंड करेंगे और बैंड करके इसका आपको साइज़ हम मेज़रमेंट करके दिखाएंगे कितना का हमने नाइन्टी बैंड बनाया है, ryser नाइन्टी बैंड इस तरफ का और इस तरफ का हमने आपको भी मेज़रमेंट करके दिखाया, तो इसका भी हम आपको मेज़रमेंट करके दिखाएंगे। तो चलिए इसको बैंड कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमारा ryser नाइन्टी बैंड बन चुका है। देख सकते हैं किस तरीके से हमने इसको बैंड किया है। ये हमारा कपलर है और ये भी हमारा कपलर है। देख सकते हैं हमने इसमें दो दो रूपिंग बोल्ट डाल करके इसको हमने अच्छे से टाइट कर दिया है। ये हमारा कपलर है। तो ये बैक साइड से भी आप देख सकते हैं किस तरीके से हमने इसको बैंड किया है। सेम सेम इसी तरीके से आपको बैंड कर लेना है। तो ये हमारा ryser नाइन्टी बैंड बन चुका है फ्रेंड्स। तो अब हम इसको आपको मेज़रमेंट करके हम आपको दिखाने वाले हैं ये हमारा दो सौ एम एम का ryser नाइन्टी बैंड बना है कि नहीं। तो चलिए इसका मेज़रमेंट हम करके देखते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड, ये हमने आपको मेज़रमेंट करके भी दिखा दिया है। ये हमारा दो सौ एम एम का ryser नाइन्टी बैंड बन चुका है। तो इसी तरीके से आपको मार्किंग करना है और इसी तरीके से कटिंग करके इसको बैंड कर लेना है। तो ये आपका ryser नाइन्टी बैंड इस तरीके से बन जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।